हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12th के physics के model paper solution के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो आप सभी अंत तक बने रहेगा दोस्तों। और लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि आपका जो है कितना सही हुआ। जो भी दोस्त इस साल एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण ये सेशन है। तो चलिए दोस्तों हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और सबसे पहले सेक्शन ए में आएंगे। सेक्शन ए में जो दिया गया है 1 से 70 तक Objective रहेंगे, जिनमें कि नहीं 35 प्रश्नों का ही आंसर देना है, यानी कि 50% का आंसर देना है और जो है 50% को छोड़ देना है। तो आइए दोस्तों हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि आवेशित समतल चालक के नज़दीक विद्युत क्षेत्र होता है, electric field near a charge plane conductor is. तो यहाँ पे बताना है कि आवेशित समतल चालक के नज़दीक विद्युत क्षेत्र होता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ई बार बार क्या होता है, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. Last में कमेंट कीजिए कि आपका जो है 70 Objective में कितना सही हुआ दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि विद्युत क्षेत्र ई और विद्युत विभव भी के बीच निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है। तो ये क्या होता है, विद्युत क्षेत्र ई और विद्युत विभव भी के बीच जो संबंध होता है minus D V upon D X होता है। ये सभी दोस्त को मालूम होगा, minus D V upon D X होता है। ये, ये प्रश्न उत्तर जो है बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। विद्युत विभव का जो मात्रक होता है वह वोल्ट होता है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है और यहाँ पे नाइन नंबर प्रश्न है कि 9 किलोमीटर त्रिज्या वाले गोलीय चालक की विद्युतीय धारिता क्या होती है, तो एक माइक्रो फराड होती है, एक माइक्रो फराड, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि समांतर पट्टिका संधारित्र का धारिता क्या होता है, capacitance of parallel plate capacitor is. तो यहाँ बताना है कि समांतर पट्टिका संधारित्र की धारिता क्या होती है, तो epsilon naught E R A upon D होता है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। लास्ट में कमेंट करके बताइए कि ये सेशन आपको कैसा लगा और आपका 70 Objective में कितना Objective जो है सही हुआ दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे पांचवा प्रश्न है कि गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध भी के बीच निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है। तो गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जो है वह जी दिया गया है और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध जो है वह भी दिया गया है, और इसके बीच जो संबंध होता है वह भी जो 12 होगा जी से, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहारिक ढांचा निम्नलिखित में से कौन है। विभव मापी, वोल्ट मीटर, मीटर ब्रिज और गैल्वेनोमीटर। ये which of the following is the applied from a Wheatstone bridge. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये मीटर ब्रिज होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और यहाँ पे प्रश्न है कि एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है इसके लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट के व्यास पर, द्रव्यमान पर और डी है पदार्थ की प्रकृति पर, यानी कि the specific resistance of wire depends upon its. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है इसके वह पदार्थ की प्रकृति पर, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि किरचॉफ का बिंदु नियम निम्नलिखित में से कौन भौतिक राशि संरक्षित रहती है? ऊर्जा, आवेश, द्रव्यमान या संवेग। तो which of the following physical quantity is conserve of Kirchhoff points rule. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि किरचॉफ के बिंदु नियम में निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि जो है वह संरक्षित होती है? तो आवेश, आवेश होती है, याद रखें दोस्तों। आवेश जो यानी कि चार्ज जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और आवेश का मात्रक जो है वह कूलम में मापा जाता है, याद रखें दोस्तों। और उस पर चार्ज जो होता है प्लस माइनस एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम होता है, याद रखेगा। और यहाँ पे नाइन नंबर प्रश्न है कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है, motion of electron inside a conductor is. तो यहाँ पे समरूप, त्वरित, एक रूप, औसत या अमंदित। तो यहाँ पे प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है। तो इलेक्ट्रॉन की जो गति होती है वह एक्सेलरेटेड होती है, यानी कि त्वरित होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है? तो power of electric circuit is, तो विद्युत परिपथ की जो शक्ति होती है पी बराबर क्या होती है? तो वी स्क्वायर अपॉन आर होती है। तो देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो ये ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और जो भी दोस्त नए जुड़े होंगे चैनल से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण यह सेशन है। और यहाँ पे प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर बल के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है? देखिए which of the following is correct for the for force of moving charge in a magnetic field. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर बल के लिए निम्नलिखित में से कौन जो है वह सही आंसर हो जाएगा। इलेवेंथ प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये होता है वेक्टर ए बराबर क्या होता है, तो Q into V cross vector B, B vector, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आप सभी आंसर टाइप करते चलेंगे दोस्तों। और यहाँ पे चुंबकीय फ्लक्स का जो है मात्रक पूछा गया है, तो चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक होता है वह वेबर होता है, याद रखें दोस्तों। वेबर जो है और चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। और फेराड किसका होता है, तो कैपेसिटर यानी कि धारता का मात्रक जो है वह फराड होता है, कैपेसिटर का मात्रक जो है वह फेराड होता है। एम्पियर किसका मात्रक होता है, धारा का, यानी कि करंट का मात्रक जो है एम्पियर होता है। टेस्ला जो है चुंबकीय प्रेरण का मात्रक जो है टेस्ला होता है, या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक जो है वह भी टेस्ला में मापा जाता है, याद रखेगा दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि जिस परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध है उसका शक्ति गुणांक क्या होता है। चार ऑप्शन को आप देख सकते हैं कि power factor of a circuit having a resistance only is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि जिस परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध है उसका शक्ति गुणांक होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा शक्ति गुणांक वह R upon root under R square plus omega square L square होता है। यदि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. Session अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रतिवर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य का मान कितना होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि प्रतिवर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य मान होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये होता है ऑप्शन नंबर सी, सी का धारा का मान अपन रूट अंडर टू, यानी कि I naught upon root under two हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. और यहाँ पे पंद्रह प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि एक चुंबक के चुंबकीय लंबाई एल एम और ज्यामितीय लंबाई एल जी के बीच निम्नलिखित में से कौन सा संबंध जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो ये सवाल में आपको थोड़ा सा दिक्कत आ-, आएगी, लेकिन कोई नहीं, इस प्रश्न को देखते ही आपका आंसर डन से आ जाएगा, क्यों, क्योंकि हम अभी ही बताने वाले हैं कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, कि एक चुंबक के चुंबकीय लंबाई एल एम और ज्यामितीय लंबाई एल जी के बीच संबंध क्या हो जाएगा। तो देखिए ये होता है एल एम बराबर क्या होता है, तो एल एम बराबर होता है पाँच अपन सिक्स एल जी होता है, एल एम बराबर पाँच अपन सिक्स एल जी हो जाएगा। और बाई चांस अगर एल जी अगर पूछा जाएगा तो ये, ये जो सिक्स है इ-, इधर आ जाएगा, यानी कि six upon five L M हो जाएगा। इस प्रकार से ये दोनों प्रश्नोत्तर ये बनेगा दोस्तों। एल एम बराबर क्या हो जाएगा, पाँच अपन सिक्स एल जी हो जाएगा। अगर एल एम अगर पूछेगा तो एल एम बराबर क्या होता है, पाँच अपन सिक्स एल जी, और एल जी पूछेगा तो छः जो है ऊपर चला जाएगा, पाँच जो है नीचे आ जाएगा, ये एल एम होता है। तो देखेंगे किस ऑप्शन में कैसा आंसर दिया गया है। तो यहाँ पे एल जी बराबर क्या हो जाएगा, तो सी-, सिक्स अपन पाँच एल एम हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि बी एच पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक और लेमडा नमन कोण हो तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही आंसर होता है। तो B H upon cos lambda होता है, तो कॉस लेमडा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट में कमेंट कीजिए कि आपका कितना सही हुआ दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे बताना है कि the unit of intensity of magnetization is, तो यहाँ पे चुम-, चुंबकन की तीव्रता की इकाई क्या होती है।
तो चुंब चुंबकन तीव्रता की जो इकाई होती है ये होती है ऑप्शन नंबर सी एम्पियर प्रति मीटर होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और ध्रुव प्रबलता का एम्पियर मीटर होता है, यह भी याद रखें दोस्तों, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A sorry जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और चुंबकीय यमयोत्तर होता है, तो चुंबकीय यमयोत्तर जो होता है एक क्षैतिज से तल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि सामान्य समायोजन में सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कितनी होती है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन का आप देख सकते हैं कि the magnify power of the simple microscope is normal adjustment. तो यहाँ पे बताने कि सामान्य समायोजन में सरल सूक्ष्मदर्शी का आवर्धन क्षमता होती है तो one plus D by F होता है, बारह डी अपन एफ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो डी यहाँ पे दिया गया है बारह डी, ये जो होता है वह मनुष्य की न्यूनतम दूरी होती है। देखने की जो है न्यूनतम दूरी जो है यहाँ पे 25 सेंटीमीटर हम लोग रखते हैं दोस्तों। ये जो है फोकस दूरी होती है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न है कि सामान्य आंख लेंस का फोकस दूरी लगभग कितनी होती है, तो यहाँ पे फोकस दूरी पूछा गया है। देखिए देखिए यहाँ से तीन प्रश्नोत्तर पूछा जाता है और एक फोकस दूरी पूछा जाता है, एक न्यूनतम दूरी पूछा जाता है और एक जो है अधिकतम दूरी पूछा जाता है। तो फोकस दूरी वह दो सेंटीमीटर होता है और न्यूनतम दूरी जो है पच्चीस सेंटीमीटर होता है और अधिकतम दूरी जो है अनंत होता है, इन्फिनिटिव होता है। तो हम सभी आसानी से तीनों प्रश्नोत्तर जान चुके हैं कि सामान्य आँख की न्यूनतम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर मीटर होता है और अधिकतम दूरी जो है अनंत होता है, इन्फिनाइट होता है। और जो है फोकस दूरी अगर पूछेगा तो लगभग दो सेंटीमीटर होता है, याद रखेगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सेशन यहाँ तक जो से यहाँ तक आप सभी अच्छे से कवर किए होंगे। और हीरा का क्रांति कोण क्या होता है, तो हीरा का जो क्रांति कोण होता है ये होता है चौबीस दशमलव चार एक डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हीरा जो है प्रकृति में सबसे कठोर पदार्थ होता है, याद रखें दोस्तों। और हीरा की बात करें, ये जो है शीशा काटने में इसका उपयोग किया जाता है, इसमें एस पी थ्री पर संकरण पाया जाता है, याद रखिएगा दोस्तों। और हीरा का अपवर्तनांक जो है दो दशमलव चार दो होता है, जो कि प्रकृति में सबसे अधिक अपवर्तनांक जो है वह हीरा का ही होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि दो संपर्कित उत्तल लेंस का समतुल्य लेंस होता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि दो संपर्कित उत्तल लेंस का समतुल्य लेंस होता है, यानी कि the equivalent lens of two convex lenses is contact is. तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये उत्तल लेंस जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उत्तल ही बनेगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
और प्रकाश तंतु का मूल सिद्धांत क्या होता है? परावर्तन, प्रकीर्णन, विवर्तन या डी है पूर्ण अंतःपरावर्तन। तो यहाँ प्रकाश तंतु यानी कि the basis of principle of optical fibre is, यह जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है यानी कि पूर्ण अंतःपरावर्तन होता है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. अब पूछा जाता है कि मृग मृतिका की जो घटना होती है वह पूर्ण अंतःपरावर्तन के सिद्धांत पर जो है वह कार्य करती है, या पानी के अंदर जो बुलबुला चमकता हुआ नजर आता है वह पूर्ण अंतःपरावर्तन के सिद्धांत पर जो है वो भी आधारित रहता है, याद रखिएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, हम, हम, हम लोग आसानी से जान चुके हैं। और विवर्तन में क्या होता है, तीक्ष्ण किनारे से मुड़ना जो है वह विवर्तन होता है, याद रखिएगा दोस्तों। और यहाँ पे देखिए चौबीस नंबर प्रश्न को, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है। तो हम अभी बताए थे कुछ देर पहले कि न्यूनतम दूरी पूछेगा तो ये 25 सेंटीमीटर होता है, अधिकतम दूरी जो है इन्फिनिटी यानी अनंत होता है, और फोकस दूरी पूछेगा तो वह जो है वह 2 सेंटीमीटर होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जितना हम बता रहे हैं उतना अगर पढ़ लेते हैं आपसे जो है एग्जाम में एक भी प्रश्न तो नहीं छूटने वाला है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि इंद्रधनुष निर्माण के लिए निम्नलिखित में से प्रकाश की कौन सी घटना सही है? प्रकीर्णन, वर्ण विक्षेपण या विवर्तन या ध्रुवीकरण। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि which of the following phenomena of light is correct for the formation of rainbow. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, इंद्रधनुष के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से प्रकाश की कौन सी घटना जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वर्ण विक्षेपण, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को डिस्पर्सन जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे किस रंग के प्रकाश के लिए कांच का अपवर्तनांक अधिक होता है? लाल, बैगनी, हरा या नीला। यानी कि the refractive index of glass is more for which colour of light. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि किस रंग के प्रकाश के लिए कांच का अपवर्तनांक जो है वह अधिक होता है। तो देखिए अपवर्तनांक पूछा गया है, तो अपवर्तनांक जो है यहाँ पे बैगनी रंग जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और सबसे कम किसका होता है तो लाल रंग का होता है, इसलिए होता है क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य जो है वह सबसे अधिक होता है और बैगनी रंग का जो तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, याद रखेगा। और सिग्नल के रूप में जो है वह लाल रंग का ही प्रयोग किया जाता है, ये भी याद रखेगा दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर होता है, the path difference for destructive interferences. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर होना चाहिए। तो देखिए पथांतर जो होता है यहाँ पे ये होता है two N plus one lambda by two, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. जो भी दोस्त नए जुड़ेंगे चैनल से जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण यह सेशन है। लास्ट में कमेंट कीजिए कि आपका जो है कितना सही हुआ।
और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति को निम्नलिखित में से कौन घटना जो है पुष्टि करता है। बहुत बार ये यानी कि ये जो प्रश्न है बहुत ही वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि प्रकाश के अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति को निम्नलिखित में से कौन सी घटना जो है पुष्टि करता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ध्रुवीकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि अवरोधों के किनारों से प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है। तो हम अभी ही बताए थे कि कि तीक्ष्ण किनारों से मुड़ना जो है विवर्तन कहलाता है, यानी कि bending of light from the corner of an obstacle is called. तो यहाँ भी अवरोधों के अवरोध के किनारों से प्रकाश का मुड़ना जो है विवर्तन कहलाता है, यानी कि डिफ्रेक्शन कहलाता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. और एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या होता है, तो व्यतिकरण होता है, इंडिफरेंस होता है, याद रखिएगा दोस्तों। एक पतले फिल्म के रंग का कारण जो है वह व्यतिकरण होता है, या चिड़िया का रंग का जो निधान होता है ये भी जो है व्यतिकरण के कारण ही संभव हो पाता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अधिक से अधिक इसलिए बताने का प्रयास कर रहे हैं ताकि कहीं से भी प्रश्न आए आप बिल्कुल ही आसानी वे से आप बना पाएंगे दोस्तों, ठीक है। और यहाँ बताने का वर्क फंक्शन ऑफ सिल्वर यानी कि चांदी का कार्यफलन होता है। देखिए चांदी का जो कार्यफलन होता है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है चार दशमलव सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न है कि the value of Planck constant is, यानी कि प्लांक नियतांक का जो है मान होता है। तो प्लांक नियतांक का जो मान होता है ये होता है छः दशमलव छः दो गुने दस के पावर माइनस चौंतीस जूल सेकेंड होता है। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। या आपको जो है बोर्ड एग्जाम में क्या होता है कि प्लांक नियतांक का जो है वह मात्रक पूछ, पूछ लेता है, तो जूल सेकेंड जो है इसका मात्रक होता है, याद रखिए दोस्तों, जूल सेकेंड याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि फोटो, फोटोन का गतिक द्रव्यमान होता है शून्य एच न्यू अपन सी और एच अपन सी लेमडा और डी है एच सी अपन लेमडा। तो देखिए फोटोन का गतिक द्रव्यमान पूछा गया है, तो गतिक द्रव्यमान क्या होता है, तो ये होता है H H H nu upon जो है सी स्क्वायर होता है। तो ये, ये तो ऑप्शन दिया नहीं है, तो इसके बाद और क्या होता है, तो एम बराबर क्या होता है, तो वह होता है एच अपन लेमडा सी। तो ये, ये ऑप्शन दिया गया है जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. दोनों में से कोई ऑप्शन आपको दिखाई देगा तो जो है गतिक द्रव्यमान का सूत्र होता है, यह भी याद रखेगा। तो जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन पराबैंगनी परिसर में पड़ती है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि कौन जो है पराबैंगनी परिसर में पड़ती है। तो तैंतीस नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा यह लाइमन श्रेणी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
और यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि रेडियो एक्टिविटी के लिए निम्नलिखित में से कौन उपयुक्त नहीं है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि रेडियो एक्टिविटी के लिए निम्नलिखित में से कौन उपयुक्त नहीं है। तो ये होती है ये प्राकृतिक घटना। घटना जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि तेजी से चलने वाला इलेक्ट्रॉन होता है, देखिए फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स आर, तो यहाँ पे अल्फा किरणें, बीटा किरणें, गामा किरणें या एक्स किरणें हो जाएगा। देखिए एक्स किरणें के खोज खोजकर्ता जो है वह रोंटजन साहब जो है याद रखेगा, रोंटजन, रोंटजन के द्वारा जो है वह एक्स किरणों की खोज किया गया था। और गामा किरणें की बात करें इसकी भेदन क्षमता सबसे अधिक होती है और ये जो है 20 मीटर प्लेट को भी जो है यह आसानी से छिद्र कर सकती है, यानी कि पार कर सकती है। गामा किरणें की बात होती है, सबसे अधिकतम भेदन क्षमता गामा किरणें की होती है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है प्रश्न कि सबसे तेजी से चलने वाला इलेक्ट्रॉन कौन सा हो जाएगा, तो बीटा किरणें होती है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीटा किरणें जो है ये इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है ये निगेटिव होती है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और नेक्स्ट प्रश्न है कि अल्फा कण होता है, तो अल्फा कण जो होता है वह हीलियम न्यूक्लियस होता है, यानी कि हीलियम का जो है एक प्रकार का नाभिक होता है। Alpha particles is helium nucleus. इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न है कि टीवी प्रसारण सॉरी प्रेसी एंटीना की परास डी और टीवी प्रेषण टावर की ऊंचाई एच और पृथ्वी की त्रिज्या आर के बीच संबंध क्या होता है, तो ये सूत्र ही पूछा गया है। तो सूत्र जो होता है टू एच आर होता है, root under two H R होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. आइए दोस्तों हम लोग अड़तीस नंबर प्रश्न को भी अच्छे से कवर कर लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि energy of hydrogen atom in the ground state is, तो यहाँ पे बताने मूल अवस्था में हाइड्रोजन परमाणु की ऊर्जा होती है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि मूल अवस्था में हाइड्रोजन परमाणु की जो ऊर्जा, ऊर्जा होती है माइनस तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और जो भी दोस्त नए जुड़ेंगे चैनल से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, वीडियो को जो है लाइक जरूर ही कर लीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि जब अपद्रव्य को नेज अर्धचालक में मादित किया जाता है तब अर्धचालक की चालकता क्या बढ़ती है, घटती है, समान रहती है या डी है शून्य हो जाती है। When a impurity is doped into in intrinsic semiconductor its conductivity. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि जब अपद्रव्य को नेज अर्धचालक में मादित किया जाता है तब अर्धचालक की चालकता क्या होती है, तो इसकी जो चालकता होती है ये बढ़ने लगती है, यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इंक्रीज करने लगती है। A is the right answer for this question. आइए दोस्तों फोर्टीन प्रश्न को कवर करते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण यह सवाल है। इससे रिलेटेड जो है बोर्ड एग्जाम में एक प्रश्नोत्तर लगभग हर साल पूछा जाता है, या तो एक पूछेगा या तो दो प्रश्नोत्तर पूछ लिया जाता है हर साल। तो आइए हम लोग बारी बारी से जानते हैं। तो यहाँ पे नॉर गेट का बुलियन में जब पूछा गया है तो और गेट के लिए ये होता है, ठीक है, ये होता है एंड गेट के लिए, ये जो होता है नैंड गेट के लिए होता है, ठीक है, नैंड गेट के लिए, और, और नॉर गेट के लिए ये होता है नॉर गेट के लिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और मूल गेट एक कौन कौन सी होती है, तो देखिए मूल गेट जो होती है वह तीन होती है, याद रखें दोस्तों, मूल गेट तीन होती है, एंड, एंड और नॉट जो है ये तीनों जो है मूल गेट होती है, याद रखें दोस्तों, एंड और और नॉट जो है ये तीनों मूल गेट होती है, याद रखें दोस्तों। पूछा भी जाता है कि इनमें से कि कौन जो है वह मूल गेट होती है, तो एंड और नॉट होती है, और मूल गेटों की संख्या जो है वह तीन होती है। और गेट का बुलियन व्यंजक जो है वाई बराबर ए प्लस बी और नॉर गेट के वाई बराबर क्या होता है ए प्लस बी बार बराबर वाई होता है, और एंड गेट के लिए ए डॉट बी बराबर वाई और जो नेंड है होता है ये ए डॉट बी बार बराबर वाई होता है, याद रखेगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी इधर right answer for this question. इससे रिलेटेड जो है दो या एक प्रश्न उत्तर लगभग हर साल पूछे जाते हैं, याद रखें दोस्तों, कभी कभी अधिक भी हो सकता है, लेकिन एक प्रश्नोत्तर हर साल पूछा जाता है। और यहाँ पर देखिए प्रश्न को, ये प्रश्नोत्तर क्या कह रहा है कि अर्ध तरंगी दृष्टिकारी में पचास हर्ट्ज के निवेश आवृत्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सही निर्गम आवृत्ति है। जब भी दोस्तों यहाँ पे प्रश्न में अगर अर्ध पूछेगा तो जितना यहाँ पे दिगा, अगर यहाँ पे पचास हर्ट्ज दिया गया है तो पचास हर्ट्ज ही आंसर हो जाएगा। अगर अर्ध तरंगी पूछेगा तो पचास हर्ट्ज के पचास हर्ट्ज रह जाएगा, यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर वहीं अगर सीधा दृष्टिकारी में पूछेगा, अगर अर्ध न देकर सीधा दृष्टिकारी तरंग में पूछेगा तो अगर पचास रहेगा तो ये दुगुना हो जाएगा, यानी कि सौ इसका राइट आंसर हो जाता, लेकिन अर्ध तरंगी पूछा गया है तो जितना है उतना ही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और हर्ट्ज किसका मात्रक होता है, तो आवृत्ति का मात्रक जो है वह हर्ट्ज में मापा जाता है एच जेड से, याद रखेगा। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बयालीस नंबर प्रश्न है कि द्विआधारी संख्या एक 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 जीरो और बेस में टू का दाशमिक संख्या निम्नलिखित में से कौन है। तो आइए दोस्तों हम लोग आसानी में से बनाकर समझ लेते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों। कि मान लीजिए यहाँ पे हम लोग तीस लेते हैं तो तीस को हम लोग कैसे लिखेंगे, तो देखिए पहले सबसे पहले हम दो से कटाते हैं तो तीस को हम लोग यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा। अगर पूर्णतः कट जाएगा तो यहाँ पे जीरो से इस पर लिखेंगे, अगर पूर्णतः नहीं कटेगा तो वन लिखेंगे, तो दो से यहाँ पे सात और पूर्णतः नहीं कटा है तो एक, फिर से अगर दो से कटाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा तीन और यहाँ पे एक, फिर से दो से कटाएंगे तो यहाँ पे एक और यहाँ पे एक। तो ये हम लोग जो है नीचे से ऊपर लेकर जाते हैं तो चार गो वन है, एक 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 और जीरो और बेस में जो है टू, तो ये तीस का ही जो है आधारित संख्या लिखा गया है। तो ये ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है तो माइनस एक दशमलव छः गुणे दस के पर माइनस उन्नीस कूलम होता है, दस के पर माइनस उन्नीस कूलम। तो ये ऑप्शन नंबर डी में ही दिया गया है जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है कि एप्सिलॉन नॉट बराबर होता है।
देखिए एप्सिलॉन not का जो है मात्रक भी पूछ लिया जाता है और यहाँ पे इसका मान भी पूछ लिया जाता है। तो एप्सिलॉन not का मात्रक जो है कूलम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है और इसका मान जो होता है आठ दशमलव आठ पाँच गुने दस के पावर बारह माइनस बारह होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, या इसे फराड फराड मीटर इन्वर्स भी लिख सकते हैं, याद रखिए दोस्तों, मात्रा मात्रा की याद रखिएगा। तो सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए प्रश्न को कि द्विआघूर्ण के लिए निम्नलिखित में से कौन जो है वह सही आंसर हो जाएगा। देखिए द्विआघूर्ण के लिए पूछा गया है, तो द्विआघूर्ण में क्या होता है दोस्तों कि एक डी बाई बराबर क्या होता है, तो एक बटा तीन गुना दस के पावर माइनस उनतीस सेंटीमीटर होता है, दस के पावर माइनस उनतीस सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए दोस्तों हम लोग छियालीस नंबर प्रश्न को भी अच्छे से कवर कर लेते हैं कि चित्र ए और बी के बीच समतुल्य धारता क्या हो जाएगी। ये तीनों जो है ये श्रेणी क्रम में जुड़ा है तो श्रेणी सॉरी समांतर क्रम में तीनों जोड़ा गया है, तो इस प्रकार से बनता है। समांतर करने के लिए ये हो जाएगा ये, फिर से ये और फिर से ये, ये जो है समांतर क्रम में, में जुटा है। तो समांतर क्रम में क्या होता है, C one plus C two plus C three, यहाँ पे तीन गो सी है तो थ्री सी हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं और यहाँ पर देखिए प्रश्न को कि निम्नलिखित में से कौन सा संबंध जो है वह सही है, which of the following relation is correct. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या होगा, चारों ऑप्शन को आप सही से देख सकते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि which of the following relation is correct. तो यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा संबंध जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो फोर्टी सेवन प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक एम्पियर बराबर हो जाएगा दस के पावर तीस मिली एम्पियर, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि धारा सॉरी यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा संबंध जो है वह सही है, which of the following relation is correct. तो धारा घनत्व बराबर क्या होता है, तो आई अपन ए होता है, आई अपन ए जो कि ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. Last में कमेंट कीजिए कि ये सेशन आपको कैसा लगा और आपका जो है जो है कितना सही हुआ दोस्तों, सत्तर में सत्तर। और यहाँ पे प्रश्न है कि वी प्रतिरोध के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो संबंध है वह सही आंसर हो जाएगा, प्रतिरोध के लिए पूछा गया है। तो प्रतिरोध में क्या होता है, तो आर बराबर क्या होता है, रो एल बाई ए होता है। रो, रो जो पी के तरफ है वो उसे हम रो बताते हैं, रो एल बाई ए होता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. हम लोग को सत्तर में ओनली फॉर पैंतीस का ही आंसर देना है, तो पैंतीस तो हम लोग आसानी से दे ही सकते हैं दोस्तों, आसानी भी ऐसे हम लोग पैंतीस में पैंतीस मारेंगे दोस्तों, याद रखिए दोस्तों। आप बस शिद्दत से इन सभी प्रश्न को अच्छे से कवर कर लीजिएगा, पैंतीस में पैंतीस ये जरूर आएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ प्रश्न के चित्र आई का मान क्या होता है, तो देखिए ये सभी जो है इस ये सभी जो है इस प्रकार से ये सभी जुटा है, ठीक है, लेकिन इसका मान इस प्रकार से न देकर जो है ये सीधा इस प्रकार से दिया गया है। तो ये सभी का मान जोड़ देंगे, यानी कि दस बीस तीस, दस और बीस और दस जोड़ेंगे तो ये तो चालीस हो जाएगा। देखिए और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे विभवमापी से निम्नलिखित में से कौन मापा जाता है? विभवमापी से तो सेल का ई एम एफ मापा जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, धारा का मात्रक एम्पियर होता है, याद रखिएगा दोस्तों। और आप सभी को बताना है कि, कि स्वप्रेरकत्व यानी कि सेल्फ इंडक्शन का जो है मात्रा क्या होता है, स्वप्रेरकत्व का मात्रा क्या होता है, यानी कि सेल्फ इंडक्शन का जो है मात्रा क्या होता है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। और एक किलोवाट बराबर होता है, यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि एक किलोवाट इज इक्वल टू, तो इसका राइट आंसर होगा तीन दशमलव छः गुणे दस के पार छः जूल होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. और ये जो है ऊर्जा का मात्रक होता है, ऊर्जा का व्यवसायिक मात्रक यानी ऊर्जा का सबसे मात्रक बारह मात्रक जो है किलोवाट हो घंटा होता है, और जूल जो है ऊर्जा का भी मात्रक होता है, या इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी जो है ऊर्जा का मात्रक होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक टेस्ला होता है, देखिए एक टेस्ला जो बराबर होता है, यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है, एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. आइए दोस्तों यहाँ पे चौदह प्रश्न को भी अच्छे से कवर कर लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि चुंबकीय फ्लक्स होता है, वैसे इसका मात्रक जो है वेबर होता है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक जो है वेबर होता है, और चुंबकीय फ्लक्स जो होता है ये जो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ये होता है B dot vector A dot A होता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पचपन प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सवाल है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग होता है, वेलोसिटी फॉर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग होता है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ये सी बराबर क्या होता है, तो one upon root under mu naught upon epsilon naught होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और छप्पन प्रश्न है कि फोटोन का ऊर्जा होता है, देखिए फोटोन का कुल ऊर्जा जो होती है एच न्यू के बराबर होता है, और यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को एक इलेक्ट्रॉन जो है बराबर होता है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है बराबर होता है, ये बहुत ही वीवीआई प्रश्न है दोस्तों कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है बराबर होता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस जूल के जो है बराबर होता है ये एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आधारित संख्या दिया गया है, इसमें से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सात को अगर हम लोग याद करें तो दो से अगर कटाएंगे तो शेषफल एक बजेगा, तो यहाँ पर तीन, और दो से फिर से कराएंगे तो शेषफल एक, और यहाँ पे एक, एक यानी कि एक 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 बेस में टू हो जाएगा, तो ये तो सात का ही आंसर हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. और यहाँ पे उनसठ नंबर प्रश्न है कि which of the following is not correct for binary addition. तो हम लोग बाइनरी सिस्टम में क्या होता है, हम लोग जीरो और वन का ही उसमें यूज होता है, लेकिन यहाँ पे योग पूछा गया है एक एक बराबर क्या होता है। देखिए द्विआधारी योग के लिए मिलकर कौन सा जो है वह सही नहीं है, तो सही नहीं है पूछा गया है, तो सही नहीं है पूछा गया है, तो यहाँ पे उनसठ नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. आए दोस्तों साठ नंबर प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी ऊंचाई ट्रांसफार्मर में यदि प्राइमरी और सेकेंडरी कुंडली में क्रमशः एन वन और एन टू लपटे हैं तब क्या होता है। देखिए ये दो कुंडलियाँ होती है, एक होता है एन वन और एक होते हैं एन टू कुंडली होती है। एन वन में कम लेपटा रहता है और एन टू में जो है अधिक लेपटा रहता है, तो इसलिए जो हम लोग कह सकते हैं कि एन टू जो है बड़ा होगा एन वन से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. और यहाँ पे इकसठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण यह सवाल है कि which series is sorry which series of hydrogen spectrum lines is visible region, यानी कि हाइड्रोजन वर्णक्रम की कौन सी श्रेणी जो है अदृश्य भाग में पड़ती है। तो दृश्य भाग में कौन सी पड़ती है, तो यहाँ पे इकसठ नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा यह बामा श्रेणी, बामा श्रेणी जो है वह दृश्य भाग में पड़ती है, याद रखें दोस्तों। लाइमा श्रेणी ये पराबैंगनी भाग में पड़ती है, ये सभी जो है ये अवरक्त भाग में पड़ती है, याद रखें दोस्तों। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. Session अगर अच्छी लग रही लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जो भी दोस्त नए जुड़े हैं उनके चैनल से जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे बताना है कि एक मीटर सॉरी उत्तल लेंस की फोकस दूरी एक मीटर है तो इसकी शक्ति क्या होती है, तो वन डायप्टर ही होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न है कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए निम्नलिखित में से कौन जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये होता है ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है एफ ओ जो है बारह होता है एफ ई से, देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, A is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं और ये सवाल तो लगभग हर साल पूछे जाता है कि पतले प्रिज्म द्वारा न्यूनतम विचलन कोण होता है, one minus mu into A, और यहाँ पे है one minus mu, one minus A into mu, और यहाँ पे mu minus one into A और A minus one into E U. तो देखिए ये होता है mu minus one into A होता है, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पैंसठ नंबर प्रश्न है कि प्रकाश के अपवर्तन में निम्नलिखित में से कौन भौतिक राशि नहीं बदलता है। यहाँ पे नहीं बदलता है, यहाँ पूछा गया है कि which of the physical quantity does not change in the reflection of light. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि प्रकाश के अपवर्तन में निम्नलिखित में से कौन सी जो भौतिक राशि जो है वह नहीं बढ़ता बदलती है। तो ये जो है फ्रीक्वेंसी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर आंसर हो जाएगा, यानी कि आवृत्ति जो है वह नहीं बदलती है, यानी कि जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि यदि हवा में प्रकाश का वेग भी ए और पानी में प्रकाश का वेग वी डब्ल्यू हो तब होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा छियासठ का, ये होता है वी, वी ए जो है बड़ा होता है वी डब्ल्यू से, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जल के लिए क्रांति कोण होता है। देखिए जल का जो है क्रांति कोण पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. और यहाँ पे अड़सठ नंबर प्रश्न के रचनात्मक व्यतिकरण के लिए कलांतर होता है, phase difference for constructive interferences. तो यहाँ बताने के रचनात्मक व्यतिकरण के लिए कलांतर होता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अड़सठ का, ये फाइव बराबर क्या होता है तो टू एन पाई होता है, टू एन पाई। इस प्रश्न यानी कि सम गुणज होता है, याद रखिएगा। यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि which of the following is correct for intensity of scattered light I, यानी कि प्रकाश प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता आई के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो आई जो है समानुपाती होती है वन बाई लेमडा के पावर फोर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. और यहाँ पे प्रश्न है कि कांच के समांतर सतह की पट्टी का फोकस दूरी होता है शून्य, अनंत, दस सेंटीमीटर या, या सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ बताना है कांच के समांतर सतह की पट्टी का फोकस दूरी जो होता है ये होती है अनंत, यानी कि इन्फिनिटिव जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इन्फिनिटिव, यानी कि ऑप्शन नंबर, नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म किया जाता है। सेशन अगर आप सभी को अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और लास्ट में कमेंट कीजिएगा कि आपका जो है कितना सही हुआ दोस्तों, सत्तर Objective में आपका जो है कितना सही हुआ। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नई उम्मीदें के साथ, तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को जो है मजबूत करते रहिए। अभी कितना है दोस्तों, जय हिंद।